आज हम देखेंगे घातांक के नियमों से संबंधित कुछ गलतियाँ। गलती एक, सरल कीजिए। छह के ऊपर घात पांच विभाजित छह के ऊपर घात ऋण दो। कुछ बच्चे घातांकों यानी exponents के नियमों यानी रूल्स का सही प्रकार से प्रयोग नहीं करते। वे a के ऊपर घात m विभाजित a के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m ऋण n यह तो जानते हैं, लेकिन इसका ठीक प्रकार से प्रयोग नहीं करते। वे यहाँ चिन्हों का ध्यान न रखकर पांच में से ऋण दो घटाने के स्थान पर पांच में से दो को घटाते हैं और जवाब प्राप्त करते हैं छह के ऊपर घात तीन, जो कि एक गलत जवाब है। ध्यान रहे, पांच ऋण ऋण दो बराबर पांच धन दो बराबर सात होता है, इसलिए दिए गए सवाल का सरल रूप होगा छह के ऊपर घात सात। गलती दो, सरल कीजिए नौ के ऊपर घात छह के ऊपर घात ऋण दो। कुछ बच्चे इस सवाल का जवाब प्राप्त करते वक्त नियम पता न होने के कारण छह और ऋण दो का व्यवकलन करते हैं, अर्थात घटा देते हैं। इससे उन्हें नौ की गलत घात प्राप्त होती है चार। इसे हल करने पर वे जवाब देते हैं नौ के ऊपर घात चार, जो कि एक गलत जवाब है। यहाँ घात की घात दी गई है। जब भी घात की घात दी हो उस स्थिति में हम दोनों घातों का गुणा करते हैं, यानी कि a के ऊपर घात m के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m गुणा n होता है। इसलिए इस सवाल का सही जवाब है नौ के ऊपर घात छह गुणा ऋण दो बराबर नौ के ऊपर घात ऋण बारह। गलती तीन, ऋण दो के ऊपर घात ऋण दो के ऊपर घात ऋण दो के ऊपर घात शून्य गुणा ऋण दो के ऊपर घात ऋण दो के ऊपर घात ऋण दो के ऊपर घात शून्य बराबर एक। यह कथन सत्य है या असत्य पहचानिए। कुछ बच्चों को यह ज्ञात नहीं होता कि जब किसी संख्या की घात शून्य हो तो उसका मान एक होता है। वे समझते हैं कि जब घात शून्य हो तो संख्या का मान भी शून्य ही होता है। इस मिथ्या धारणा के कारण वे समझते हैं कि दिया कथन गलत है, लेकिन यह सही कथन है। मान लीजिए हमें a के ऊपर घात m विभाजित a के ऊपर घात m का परिणाम ज्ञात करना है। क्या आप बता सकते हैं इसका परिणाम क्या आएगा? सोचिए सोचिए।
बिल्कुल सही, चूंकि भाज्य और भाजक दोनों का मान बराबर है, इसलिए परिणाम आएगा एक, यानी कि a के ऊपर घात m विभाजित a के ऊपर घात m बराबर एक है। अब चलिए बाएं पक्ष को हल करें। यहाँ हम a के ऊपर घात m विभाजित a के ऊपर घात m बराबर a के ऊपर घात m ऋण m लिख सकते हैं, यानी कि a के ऊपर घात शून्य लिख सकते हैं। इस तरह से हमें प्राप्त होगा a के ऊपर घात शून्य बराबर एक। इसलिए ध्यान रहे, जब भी किसी संख्या की घात शून्य हो तो उसका मान एक होता है। अब दिए उदाहरण को देखिए। यहाँ दोनों कोष्ठकों के ऊपर घात शून्य दर्शाई गई है। इसका अर्थ है कि कोष्ठक में कोई भी संख्या हो, चूंकि घात शून्य है इसलिए परिणाम एक ही आएगा और एक गुणा एक बराबर एक ही होता है। चूंकि बायां पक्ष दाएं पक्ष के बराबर है, इसलिए दिया कथन सत्य है। कुछ बच्चे परिणाम प्राप्त करने के लिए पूरे कथन को हल करते जाते हैं। हालांकि उन्हें सही जवाब प्राप्त होता है, लेकिन इसे पता करने में उन्हें काफी समय लग जाता है। किसी भी सवाल को हल करते समय यह जरूर देखना चाहिए कि हम सवाल को कैसे हल करें कि हमें जवाब जल्दी प्राप्त हो। आज हमने देखी घातांक के नियमों से संबंधित कुछ गलतियां।